RD SHARMA SOLUTIONS है ये क्लास ट्वेल्थ चैप्टर है 16 टेंजेंट और नॉर्मल। एक्सरसाइज देख रहे हैं 16.3। इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर आपको एंगल निकालना है इन कर्व्स के बीच में। अब आप बोलेंगे कर्व्स के बीच में कैसे एंगल निकलेगा? ये देखिए, एक कर्व ये है, दूसरा कर्व ये है, कैसे निकालेंगे इसके बीच में एंगल? सबसे बढ़िया तरीका है, ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है इसमें एक आप टेंजेंट बना दीजिए इस कर्व के लिए, फिर इस कर्व के लिए एक टेंजेंट बना दीजिए, और ये जो टेंजेंट है इसके बीच का एंगल जो होगा वही इस दोनों कर्व के बीच का एंगल होगा। तो स्टेप बाय स्टेप समझिए। पहला स्टेप होता है इन दोनों को लेके आपको ये पॉइंट का ऑफ इंटरसेक्शन निकालना जिसपे ये दोनों इंटरसेक्ट हो रही है। तो पहले आपके पास वाई स्क्वायर बराबर एक्स है, इसी तरीके से आपके पास एक्स स्क्वायर बराबर वाई है। ये पहले कर्व की इक्वेशन है, ये दूसरे कर्व की इक्वेशन है। इसको हम सॉल्व करेंगे। तो एक्स स्क्वायर बराबर वाई है और वाई स्क्वायर बराबर एक्स है, तो एक्स की जगह हम वाई स्क्वायर रख देते हैं, एक्स की जगह वाई स्क्वायर इसमें रख रहे हैं, तो वाई स्क्वायर उसका स्क्वायर बराबर वाई, यानी कि वाई की पावर फोर बराबर वाई, यानी कि वाई की पावर फोर माइनस वाई बराबर जीरो। इसका मतलब वाई अगर कॉमन ले लें तो वाई क्यूब माइनस वन बराबर जीरो, इससे मिलेगा आपको वाई बराबर जीरो और इससे मिलेगा आपको y बराबर वन। देखिए y cube को अगर वन के बराबर रखेंगे तो y होगा क्यूब रूट ऑफ वन और क्यूब रूट वन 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 ही होता है। अब आप देखिए y zero है, y one है, तो इसमें रख देते हैं ये वाले में, इस वाले में y square बराबर x में रख देते हैं। अगर y zero है तो x कितना होगा जीरो, तो x zero हो गया यहाँ पे। y one है तो x कितना होगा वन, तो यहाँ x one रख देते हैं। तो बेसिकली आपके पास दो पॉइंट आ गए, एक तो ये जीरो जीरो और एक वन वन। इसका मतलब ये एक जगह इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है। अगर एक कर्व ऐसा है तो हो सकता है कि दूसरा कर्व कुछ इस तरीके से हो, तो दो पॉइंट पे इंटरसेक्शन या दो से ज्यादा भी इंटरसेक्शन हो सकता है। हमारे पास दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ गए। अब ये जो दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है इस पे आपको दो लाइनें मिलेंगी, दो Tangents मिलेंगे, उनकी इक्वेशन निकालनी है। क्लियर? तो अब हम क्या करेंगे, इसको डिफरेंशिएट करेंगे। मैं पहले वाले को डिफरेंशिएट कर रहा हूं यहां, दूसरे वाले को यहां। हमारे पास वाई स्क्वायर बराबर एक्स है, इसका डिफरेंशिएशन करते हैं। Two y d y by d x बराबर एक्स का तो वन ही हो जाएगा। तो यहाँ डिफरेंशिएशन हो गया d y by d x हो गया वन बाय टू वाई। यहाँ डिफरेंशिएशन होगा आपके दूसरा कर्व क्या है, एक्स स्क्वायर बराबर वाई, तो टू एक्स और बराबर डी वाई बाई डी। ठीक है, देखिए साहब, एक बार स्लोप आया ये, एक बार स्लोप आया ये। तो ये जो स्लोप आए हैं, पहले तो जीरो जीरो पॉइंट ले, मतलब ये पहला पॉइंट मान लीजिए आपका जीरो जीरो का है, ये दूसरा पॉइंट मान लीजिए वन वन है। तो हम यहाँ पर लेंगे केस वन जहां पर हम जीरो जीरो लेंगे, यहाँ पर लेंगे हम केस टू जहां पर हम वन वन लेंगे। तो पहले केस जीरो यानी केस वन जो है इसमें dy by D x पहले कर्व का ये है वन बाई टू वाई, तो यहीं पे निकाल के दिखा देता हूं आपको। अगर मैं यहाँ पर one by two into zero रखूं तो क्या आता है वन बाई जीरो। यहाँ पे अगर मैं dy by D x निकालना चाहूँ, ये एक्स है ये वाई है, तो टू इंटू जीरो यानी dy by D x आएगा आपका जीरो। तो एक बार ये देखिए, एक का स्लोप मतलब एक लाइन का स्लोप ये है dy by d x equals to zero मतलब पैरेलल टू एक्स एक्सिस, और dy by d x infinite मतलब पैरेलल टू वाई एक्सिस। इसका मतलब इन दोनों के बीच का एंगल हो गया 90 डिग्री। तो अगर जीरो जीरो है तो थीटा हो गया आपका पाई बाई, ठीक है, एंगल ये आ गया। दूसरे में आते अब फिर से हम निकालेंगे, हमारे पास क्या है dy by d x one by two y है। अब मैं दोबारा अब रख रहा हूँ इसमें एक्स की जगह वन, वाई की जगह वन, तो यहाँ पर तो वाई है तो one by two into वन यानी कि वन बाई टू। तो ये एम वन मान लीजिए इसको, एक स्लोप हो गया हाफ। इस पे देखिए dy by D x था आपका टू एक्स, तो मैं यहाँ पर एक्स ही है तो ये वन रखूंगा, तो dy by D x कितना आता है आपका टू इंटू वन टू ही आ गया। इसको मैं एम टू कह देता हूँ। तो दूसरे टेंजेंट की स्लोप हो गई टू। अब आप जानते हैं जब आपके पास स्लोप होते हैं दो लाइनों के, या फिर ये कहें कि दो अलग अलग लाइनें हैं जिनके आपको स्लोप पता है, इसके बीच का एंगल कैसे निकालते हैं, उसका फॉर्मूला ये है tan theta equal to M one minus M two divided by one plus M one M two, और ये होता है मॉड्यूलस में, यानी कि जो भी वैल्यू आएगी वो आप क्या करेंगे, वो आप देंगे मॉड्यूलस में। ये बहुत ध्यान रखिएगा आप, बगैर मॉड्यूलस के काम नहीं चलेगा। तो एम वन क्या है आपके पास हाफ, एम टू है आपके पास ये टू, तो यहीं पर रख देते हैं half minus two divided by one plus half into two, half minus two by two one minus four by two, यानी कि माइनस थ्री बाई टू हो गया ये, ये कैंसिल हो गया वन प्लस वन टू, यानी कि माइनस थ्री बाई फोर। अब आप देखिए माइनस थ्री बाई फोर आ रहा है, ये आपका हो गया टेन थीटा। तो थीटा कितना हो गया tan inverse three by four, ये हो गया, ठीक है। तो एक बार आपका एंगल आ गया कितना पाई बाई टू, एक बार एंगल आ गया आपका माइनस थ्री बाई फोर, यही इसका उत्तर। सूरज पूरा प्रोसीजर तो आप समझ गए ना, ऐसे ही होगा ये। मैं आपको इसका एक्चुअल सोल्यूशन दिखा देता हूं जो आपको फॉलो करना है, इस तरीके से ये क्वेश्चन होगा। अब आगे के जितने भी क्वेश्चन है वो उसी तरीके से होंगे, दो तीन हम ट्राई करेंगे, उसके बाद मैं आपको आपके करने के लिए छोड़ दूं। जैसे यहाँ पर ये क्वेश्चन है वाई वाई स्क्वायर बराबर वाई बराबर x square, x square plus y square बराबर ट्वेंटी, तो इसको हम ऐसे ही करेंगे, बिल्कुल वही प्रोसीजर अब अपनाएंगे। पहला हमारे पास जो कर्व है वो है y बराबर एक्स स्क्वायर, दूसरा है x square plus y square बराबर ट्वेंटी। इनको हम करेंगे सॉल्व, यानी कि इनके इंटरसेक्शन की वैल्यू निकालेंगे, एक आती है दो आती है, ये देखते हैं। तो y बराबर एक्स स्क्वायर है या एक्स स्क्वायर बराबर y कह सकते हैं आप, ये वन इक्वेशन है, ये टू इक्वेशन, ये दो कर्व है अलग अलग, इनके ऊपर दो अलग अलग टेंजेंट बनेंगी, वो टेंजेंट आपस में इंटरसेक्ट करेंगी, उनके बीच का एंगल ही निकालना है। तो y बराबर एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर की जगह आप यहाँ y रख दीजिए, y प्लस वाई स्क्वायर बराबर ट्वेंटी, यानी y plus y square, x square की जगह y रखा तो y प्लस वाई स्क्वायर बराबर twenty, y square plus y इसको इधर ले आइए माइनस ट्वेंटी बराबर जीरो। आप जानते हैं ट्वेंटी होता है फाइव फोर जो ट्वेंटी, तो y square plus five y minus four y minus twenty बराबर जीरो। y आप कॉमन ले लीजिए, y plus five minus four common ले लीजिए, y प्लस फाइव बराबर जीरो। तो y माइनस फाइव और y प्लस y माइनस फोर और y प्लस फाइव बराबर जीरो, इससे आपको मिलेगा y बराबर फोर, इससे आपको मिलेगा y बराबर माइनस, ठीक है जी। आपके पास y बराबर माइनस फाइव फोर आ गया, y बराबर माइनस फाइव आ गया। अब इस किसी भी इक्वेशन में रख दीजिए आप। अब y बराबर एक्स स्क्वायर है, y आप कह रहे हैं फोर है, तो x कितना आएगा प्लस माइनस टू, ठीक। तो x हो गया आपका प्लस और टू, तो इसी y के लिए आप एक बार x लेंगे टू, यानी कि आपके पास आएगा टू और फोर, एक बार आप लेंगे माइनस टू, यानी कि यहाँ आएगा माइनस टू और फोर इस y के लिए। y बराबर माइनस फाइव का लेते हैं, एक्स स्क्वायर बराबर y यानी कि माइनस फाइव। अब जी ये तो गड़बड़ हो गया, minus five under under root के अंदर आ गया, तो इसको तो हम आगे नहीं ले पाएंगे। हम यहाँ पर लिख देंगे कोई रियल सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि इसका जो सोल्यूशन होगा वो कॉम्प्लेक्स सोल्यूशन होगा, तो यहीं पर हम रोक देंगे, इसको आगे नहीं बढ़ेंगे, यहाँ से सॉल्व करेंगे। ठीक, तो अब आपको आपके पास क्या हो गया कि टू फोर और माइनस टू और फोर पॉइंट्स आ गए। इसको करने से पहले आपको dy by D x निकालना होगा, डिफ्रेंसिएशन करना होगा, क्योंकि जो dy by D x है वही तो आपका स्लोप है, वही तो एम वन देगा, वही तो एम टू देगा, उसी के बीच में तो एंगल निकालेंगे आप। ये तो आपको केवल ये है कि पॉइंट्स आए हैं, यानी दो कर्व जहां इंटरसेक्ट कर रहे हैं, दो जगह इंटरसेक्ट कर रहे हैं इस तरीके से, तो ये पॉइंट ये हो गया, ये पॉइंट ये हो गया, आपको ये दो पॉइंट्स मिले हैं। चलिए साहब, अब इस पे अलग dy by D x निकलेगा, इस पे अलग dy by D x निकलेगा। तो पहले मैं ये लेता हूँ y बराबर एक्स स्क्वायर, इसका डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं। ये पहला पहला मान लीजिए, ये ये ए मान लीजिए, या एक दो हो गया ना, ये तीन हो गया, ये चार हो। स्टेप्स बता रहा हूँ आपको। तो dy by D x कितना आएगा, टू एक्स, एक बार टू एक्स आ गया, इसका dy by D x करेंगे x x square plus y square बराबर ट्वेंटी का, तो ये होगा two x plus two y d y by d x बराबर जीरो, ट्वेंटी का जीरो होता है, तो ये बन जाएगा d y by d x, two two हटा दीजिए, एक्स यहाँ जाएगा तो माइनस में होगा, वाई नीचे आ जाएगा। ठीक है साहब, एक बार d y by d x two x आया, एक बार d y by d x minus x by y आया। तो यहाँ पर लेंगे केस वन जिसमें आप टू और फोर लेंगे, यहाँ पर आप लेंगे केस टू जिसमें आप माइनस टू और फोर लेंगे। तो इसको मैं कह देता हूँ ये एम वन है हमारा, ये हमारा एम टू है। तो एम वन निकालते हैं पहले, एम वन कितना आएगा, two x, two into x क्या है, ये एक्स है, ये वाई है, टू इंटू टू यानी कि फोर। एम टू क्या आएगा, ये है माइनस एक्स बाय वाई, तो माइनस एक्स बाय वाई, ये माइनस टू बाय वाई, तो माइनस हाफ आया आपका, मतलब एम वन फोर है, एम टू ये है, ये इसकी बात हो गई। अब यहाँ आ जाइए, इसका एम वन क्या होगा, टू इंटू एक्स यानी कि टू इंटू टू, इसका भी वही आ गया, टू इंटू माइनस टू, आपको ना अब ये लेना है, ये एक्स है ये वाई है, तो टू इंटू माइनस टू यानी कि माइनस फोर, एम टू क्या आएगा, माइनस एक्स बाय वाई, तो माइनस एक्स की जगह रखेंगे माइनस टू और नीचे वाई, वाई आपका है फोर, तो ये आ जाएगा आपका हाफ। ठीक है जी, एम वन मिल गया, एम टू मिल गया। अब आपको करना क्या है, टेन थीटा होता है M one minus M two by M one plus one plus M one M two, और इसका मॉडुलस हो गया, ये निकालना है, तो यहाँ निकाल लेते हैं। पहले मैं मॉडुलस नहीं लगाऊंगा, सीधा वैल्यू निकालूंगा, उसके बाद उसको मॉडुलस करके पॉजिटिव कर दें। तो टेन थीटा क्या होगा आपका, देखिए इसमें M one minus M two यानी कि फोर माइनस और minus half by one plus four into minus half. यहाँ पर क्या होगा, tan theta minus four M one minus M two minus half और one plus minus four into minus half. इसको जब सॉल्व करेंगे आप देखेंगे पहले वाले केस में आपका आएगा यहाँ पर नाइन बाई टू और दूसरे वाले केस में भी नाइन बाई टू, क्योंकि ये वाले देखिए नेगेटिव में आएगा। मैंने आपसे कहा है कि मॉडुलस करना है यानी कि नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव बनाना है आप। तो यहाँ पर थीटा आ गया आपका tan inverse nine by two और यहाँ पर भी थीटा आ गया आपका टेन इनवर्स नाइन। दोनों ही केस में आपका ये वैल्यू। इस तरीके से पूरा प्रोसीजर करेंगे आप। ये वो सोल्यूशन है या रेफरेंस है जो आपको फॉलो करना है करते समय। ये दो लाइनों के बीच का एंगल है जो कर्व के जरिए आपको करना है। ये क्वेश्चन देखिएगा, ये आप आराम से अपने आप कर सकते हैं। मैं इसका रेफरेंस दे, दे देता हूँ क्योंकि अभी दो क्वेश्चन मैंने किए इससे आपको आइडिया लग गया होगा कि आगे कैसे बढ़ना। ये पूरा प्रोसीजर है जो आपको फॉलो करना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इस तरीके का। ये थोड़ा सा आपको अलग लग रहा होगा तो इसको हम जरूर अटेम्प्ट करेंगे। और पहला हमारा इक्वेशन ये, इसको मैं एक मानता हूँ, इसको दो मानता हूँ और हम इन दोनों को सॉल्व करेंगे, राइट। इनको कैसे सॉल्व करेंगे, हमारे पास देखिए x square plus y square, पहले वाले में देखिए x square plus y square बराबर है, इधर ले लीजिए तो फोर एक्स प्लस वन है, इससे करे किया तो, तो इसमें हम x square plus y square की जगह फोर एक्स प्लस वन रख सकते हैं, यहीं पे कर देता हूँ। इसकी जगह x square plus y square की जगह ये यहाँ से यहाँ तक मैंने रख दिया फोर एक्स प्लस वन, आगे माइनस टू वाई है और माइनस नाइन बराबर जीरो। तो इससे क्या मिला आपका four x minus two y और ये हो गया माइनस एट बराबर जीरो। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, एक इक्वेशन आपकी ये बन गई। अब हो सकता है कि इससे दूसरी इक्वेशन भी बना लेंगे। इससे ये जो है ना माइनस टू वाई और प्लस, अगर ये x square plus y square निकालना चाहें यहाँ से तो क्या बनेगा टू वाई प्लस नाइन। अब टू वाई प्लस नाइन यहाँ पर रख दीजिए आप, क्या एक ही चीज आती है देख लीजिए। टू वाई प्लस नाइन रख रहा हूँ इसकी जगह पे minus four x minus one बराबर जीरो। तो इससे क्या बनेगा आपको, देखिए बिल्कुल सेम चीज आपको आ रही है। अब देखिए कोई दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, है ना। फिर से आपको करके दिखा देता हूँ। अगर मैं माइनस से सबको मल्टीप्लाई कर दूँ तो four x minus two y nine minus one होगा एट और माइनस एट। तो ये दोनों की एक ही इक्वेशन आ गई, लेकिन हमको इसको सॉल्व करना है। ये जो है four x minus two y, ये दोनों इक्वेशन कैसे सॉल्व हो, इसके लिए आपको थोड़ा सा रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। ये जो है एक इक्वेशन आपने इसकी बना दी, इसको थोड़ा सा मैं ऐसे ले लेता हूँ, फोर एक्स माइनस टू वाई बराबर आठ, तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस वाई बराबर फोर। तो आप कह सकते हैं इसको वाई बराबर इधर ले आइए टू एक्स और माइनस फोर। देखिए ये y बराबर टू एक्स माइनस फोर हुआ। अब इसको उठा के, क्योंकि इससे भी यही मिलने वाला था, इसको आपको उठा के इस इक्वेशन में रख, तो एक्स स्क्वायर प्लस वाई की जगह रख रहा हूं मैं टू एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर और minus four into x minus one बराबर जीरो। तो इस पूरे को जब हम सॉल्व करेंगे, मैं इसको सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, इसको आप जब स्क्वायर सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे एक्स बराबर थ्री आएगा और एक्स बराबर वन आएगा, ठीक है। जैसे ही आप x बराबर थ्री किसी इस इक्वेशन में डाल दीजिए या इस इक्वेशन में डाल दीजिए, मैं y की वैल्यू बता देता हूँ आपको। तो आप देखेंगे कि जब आप थ्री डालेंगे तो y की वैल्यू आने वाली है आपकी टू, और जब आप वन डालेंगे तो y की वैल्यू आने वाली है माइनस टू। क्योंकि ये सिंपल अलजेब्रा है इसीलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ, पूरा सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि इट विल टेक टाइम और हमारे पास टाइम थोड़ा सा कम रहता है। अब आप देखिए ये आपके पास पॉइंट आ गए, यानी कि आपके पास दो पॉइंट है, एक थ्री टू है और एक वन माइनस टू है। तो पहले इस पे इस पहला वाला ले लीजिए, इसको डिफ्रेंशिएट कर लीजिए। इसको डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ two x plus two y d y by d x minus four बराबर जीरो। इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा, two x plus two y d y by d x minus two d y by d x बराबर जीरो। तो इससे दो आपको दो इक्वेशंस मिल रही हैं बेसिकली, जो d y by d x निकाले। तो d y by d x निकालना है तो क्या बनेगा, two y d y by d x बराबर minus two x plus four. Two यहाँ से हटा दीजिए, ये टू हो जाएगा, ये इसको टू हटा, तो d y by d x इससे मिला आपको इसको मैं इधर कर देता हूँ two minus x divided by y. यहाँ पर क्या आएगा D Y by D x, इसी तरीके से आप D Y by D x इसका निकालेंगे two x plus two y into d y by d x minus two into d y by d x, तो ये आपका मिलेगा x by one minus y, ये आपका d y by d x हो। ठीक, अब आपको दो केसेस लेने हैं, मैं ऐसे लेता हूँ, ये केस वन है, ये केस टू है। केस वन में आपको लेना है थ्री कॉमा टू, केस टू में लेना है आपका वन माइनस टू। ओके, तो जब केस वन केस वन में मैं d y by d x, इसको आप एम वन कह लीजिए, इसको कह लीजिए एम टू, तो एम वन कितना आएगा, आप देखिए थ्री और टू डाल रहा हूं मैं इसमें, यहाँ पर टू माइनस एक्स की जगह थ्री और डिवाइडेड बाय वाई यानी कि टू, एक्स और वाई डाला मैंने, टू माइनस यानी कि माइनस हाफ आया, तो यहाँ पर आपका माइनस हाफ आ गया। एम टू क्या होगा, ये इसमें डालना है अब आप, तो थ्री और टू, तो एक्स है थ्री, वन माइनस टू, तो थ्री बाय माइनस वन यानी कि माइनस थ्री आया, माइनस थ्री हो गया। अब आप क्या करेंगे, सेम चीज एम वन निकालना है, एम टू निकालना है। अब आप वन और माइनस टू डालेंगे तो two minus one divided by ये हो गया माइनस टू, तो कितना आया वन बाय माइनस टू, मतलब माइनस हाफ आ गया यहाँ पे, माइनस हाफ आ गया ना यहाँ पे। अब आपको यही चीज वन माइनस टू इसमें डालना है, तो one by one minus of minus two, one by three आ गया ये, वन बाई थ्री। ठीक, अब आपके पास एम वन एम टू आ गया। मैं यहाँ पर पहले निकाल रहा हूँ टेन थीटा वन कह लीजिए आप इसको, यहाँ पर टेन थीटा टू, तो ये M one minus M two यानी कि minus half minus of minus three यानी कि minus three, one plus minus half into minus three. Tan theta two क्या आएगा, M one minus M two यानी कि minus half minus one by three, one plus minus half into one by three. तो यहाँ से क्या आएगा आपका, जो पहले वाला मैंने आपको किया है हाफ और थ्री वाला, इसमें वन आएगा, और जब ये आप ये करेंगे तो इस जिसको पूरा सॉल्व करने के बाद भी आपका वन आएगा। ध्यान रहे जो भी वैल्यू आएगी इसका मॉड लेना है। तो दोनों ही जगह पे आपका वन आ गया। पिछले क्वेश्चन में भी आपने देखा था कि नाइन बाई टू आया था, तो यहाँ पर भी वन आ गया। तो आप ये कह सकते हैं कि थीटा बराबर है टेन इनवर्स वन, लेकिन आपको पता है कि टेन थीटा वन कब होता है, जब थीटा क्या होगा pi by four, forty five degree, ये तो होता है। तो आप सीधा लिखिए थीटा बराबर फोर्टी फाइव डिग्री, यही इसका आंसर। अब मैं आपको सोल्यूशन दिखा देता हूँ। थोड़ा सा ये क्वेश्चन है, इसमें कार्रवाइयाँ ज़्यादा है इसलिए थोड़ा बड़ा होगा, बट कॉन्सेप्ट अगर आप समझ गए तो आगे के क्वेश्चन भी आप सॉल्व कर सकते हैं। ये क्वेश्चन कुछ अलग तरीके का लग रहा है और इसमें थोड़ी मेहनत भी ज़्यादा है, काफ़ी टाइम लगेगा, तो ये हम अगली बार लेंगे। तब तक के शुक्रिया, मेहरबानी आप।